नमस्कार, जय हिंद। पीएस एकेडमी से मैं हूं PRADEEP, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। तो दोस्तों, हम Polity ghatna chakra, नोट्स और क्वेश्चन दोनों सॉल्व कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको पसंद आ रही हैं। तो प्लीज़ अगर आप एक हम्बल रिक्वेस्ट आपसे है यहाँ पर कि अगर आप ये वीडियो बीच से देख रहे हैं, कहने का मतलब आप पहली बार मेरे वीडियोस देख रहे हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप पार्ट वन से देखें, चैप्टर वन से देखें, क्योंकि Polity हम सीरियल से पढ़ रहे हैं, क्रम से पढ़ रहे हैं, ठीक है, और उसी क्रम का ये अगला पार्ट है। तो मैं आपसे विनती करूंगा कि आप चैप्टर वन से इसको देखें। तो आज हमें बात करनी है संविधान के प्रमुख भाग के रूप में, भाग के बारे में। इससे पहले हमने अपने वीडियो में अनुसूचियों के बारे में अध्ययन कर लिया था, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे भारतीय संविधान के प्रमुख भाग। आपको पता है कि भारतीय संविधान में 22 भाग हैं, ठीक। अब देखिए रीज़न क्या था भाग जोड़ने का। हालांकि अगर आप मेरे चैनल पे जो Polity के चैप्टर्स कुछ वीडियोस मैंने डाले हैं वहाँ पर आप पढ़ेंगे तो वहाँ मैंने बहुत अच्छे से बता रखा है कि 22 भाग, अनुसूचियाँ, इन सबको क्यों शामिल किया गया, ठीक है। देखिए भारतीय संविधान जब लिखा जा रहा था तो हर चीज़ें अलग-अलग मिल रही थी। जैसे कहीं संघ है तो और भारत में राज्यों का भी संविधान शामिल है, फिर राज्य आ गए, फिर राष्ट्रपति, फिर ये सब चीज़ें अलग-अलग चीज़ें आती गईं, ठीक है। संघ है, राज्य है, सहकारी समितियां आई, पंचायती राज आया, आपातकालीन उपबंध है। अब अगर इनको अलग-अलग अध्याय में, भाग में नहीं बांटा जाएगा तो पूरा तो सब तो एकदम से मिक्स हो जाता ना, ठीक है। इसी वजह से भारतीय संविधान को कई भागों में बांट दिया गया, जिसमें से 22 भाग टोटल शामिल हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। भाग एक क्या है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र है। भाग दो नागरिकता, भाग तीन मौलिक अधिकार, भाग चार डीपीएसपी, ठीक है, राज्य की नीति के निदेशक तत्व। भाग चार का का मौलिक कर्तव्य, इसको जोड़ा गया है बाद में। पांच संघ सरकार। अब यहाँ पर देखिए, आपको बहुत आसान है ये समझना। आप एक जो हमारे यहाँ की प्रशासनिक व्यवस्था है उसको समझें। ऊपर कौन है, संघ है, उसके बाद कौन आता है, राज्य आता है, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, संघ राज्य क्षेत्र आता है। राज्य के बाद कौन आता है, संघ राज्य क्षेत्र। संघ राज्य क्षेत्र के बाद कौन आता है, पंचायतें। पंचायतें के बाद नगर पालिकाएं। ये समझ, ये क्रम बना हुआ है, आप ध्यान से इसको समझें। जो हमारे यहाँ शक्तियों का बंटवारा है, जो शक्तियों का ये कहिए कि अधोमुखी हमारे यहाँ जो प्रक्रिया है चलती है, केंद्र से केंद्र से इसको ले जाया जाता है, जो कि कहाँ तक जाती है, पंचायतों तक, ठीक है। तो देखें पहले संघ सरकार, संघ सरकार के बाद कौन आएगा, राज्य सरकारें, राज्य सरकार के बाद संघ राज्य क्षेत्र, फिर पंचायतें, फिर नगर पालिका। बीच में एक जो भाग है, भाग सात, वो हटा दिया गया, निरसित है, ठीक है। तो भाग पाँच क्या है, पहले आएगा संघ सरकार भाग पाँच में। अब संघ सरकार में कई अध्याय हैं, भाग पाँच में कई अध्याय हैं, जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, ठीक है, और महान्यायवादी, इन सबको भाग पाँच में शामिल किया गया। अब जब राज्य सरकार आएगा तो राज्य सरकार का अलग से होगा, यहाँ पर मुख्यमंत्री, राज्यपाल, इन सभी के बारे में बात की जाएगी। भाग छः में राज्य सरकार, भाग सात खत्म है, निरसित है। यहाँ देखिए सात निरसित मैच कर रहा है, आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं। निरसित सत का मतलब सात, भाग सात हटा दिया गया। भाग आठ में क्या है? संघ राज्य क्षेत्रों के बारे में। भाग नौ पंचायतें। अब देखिए आपको पता है बहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायतें था, तो भाग नौ का का नगर पालिका, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ठीक है, नहीं सॉरी तिहत्तर और चौहत्तर संशोधन। नौ का खा इसे बाद में जोड़ा जाता है, सहकारी समितियां। नौ का खा इसको पढ़ते हैं नौ क्लास खा, ठीक, सहकारी समितियां हैं। भाग दस अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र हैं, ठीक है, जो आपने पांचवी और छठी अनुसूची पढ़ा है वो इसी में शामिल आते हैं, उससे संबंधित जो अनुच्छेद हैं वो भाग दस में आपको देखने को मिलेंगे। भाग ग्यारह क्या है? संघ और राज्यों के बीच संबंध। भाग ग्यारह संघ और राज्य के बीच संबंध। भाग बारह वित्त, संपत्ति, संविदा और वाद। यहाँ पर जो आर्टिकल 300 का का है वो भाग बारह में ही आता है, और 300 का का किससे संबंधित है? संपत्ति से, ठीक, तो भाग बारह आपको याद हो जाएगा। भाग तेरह क्या है? भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम के बारे में है भाग तेरह में। भाग चौदह क्या है? संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं। इसका मतलब है कि जो आप जो सिविल सर्विसेज वगैरह हैं वो भाग चौदह में ही आते हैं, ठीक है, तीन सौ बारह आर्टिकल वगैरह सब इसी में आते हैं। ट्रिब्यूनल अधिकरण के बारे में है भाग चौदह का का, ठीक है। पंद्रह निर्वाचन, निर्वाचन के बारे में आर्टिकल 324 वगैरह जो भी है निर्वाचन आयोग से संबंधित है वो भाग पंद्रह में आएंगे। भाग सोलह कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध, इसमें आपको पता होगा आर्टिकल 330, 331, 332, 333 ये सब के बारे में उपबंध यहाँ पर किया गया है। ये सब क्या है जो मैंने बताया अभी, ये सब हैं अनुसूचित जातियों, जनजातियों और एंग्लो इंडियन के आरक्षण के बारे में है, इसीलिए यहाँ पर लिखा है कुछ वर्गों के संबंध में, ठीक है। भाग सत्रह क्या है? राजभाषा, भारत की राजभाषा क्या होगी, हिंदी को माना गया। राजभाषा का मतलब कामकाज की भाषा, ठीक है, राष्ट्रभाषा नहीं राजभाषा। भाग सत्रह में है। भाग अट्ठारह में आपात उपबंध है, भाग अट्ठारह आपात उपबंध। भाग उन्नीस में प्रकीर्ण है, इसमें मिसलेनियस है, प्रकीर्ण का मतलब क्या होता है? मिसलेनियस। भाग बीस में क्या है? संविधान संशोधन, ये तो पता होगा भाग बीस में। भाग इक्कीस में क्या है? जैसे आर्टिकल 370 ये इसी में शामिल है, किसमें? आर्टिकल भाग इक्कीस में। अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध। भाग बाईस क्या है? संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन। इसका मतलब समझिए, संक्षिप्त नाम किसका संक्षिप्त नाम, प्रारंभ किसका? संविधान का प्रारंभ। हिंदी में प्राधिकृत पाठ का मतलब संविधान का हिंदी में उसको ट्रांसलेट किया जाएगा, क्योंकि संविधान लिखा किसमें गया था? मूलतः अंग्रेजी में लिखा गया था, ठीक है। तो ये मैंने आपको 22 भाग के बारे में बताया। अब सवाल हल कर लेते हैं। भारतीय संविधान को कितने भागों में विभाजित किया गया? 22 भागों में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
नागरिकता से संबंधित प्रावधान किसमें है? तो नागरिकता से संबंधित आपको फिर से दिखाता हूँ, आप जितनी बार देखोगे उतनी बार आपको याद हो जाएगा। तो पहला है संघ राज्य क्षेत्र, दूसरा है नागरिकता। तो कौन सा यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन जो भी है भाग दो में है, ठीक। फिर से चलिए मिला देखते हैं यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित नहीं है। भाग दो में नागरिकता है, ठीक है। मौलिक अधिकार भाग तीन में है, सही है। मौलिक कर्तव्य भाग छः का ए, यहाँ पर सिक्स से लिखा हुआ है ना, नहीं गलत है, भाग फोर का ए है, चार का का है, ठीक है। तो इसको चार को छः बना दिया इसने, तो ये गलत हो जाएगा। राज्यों का वर्णन किसमें है? भाग छः में, सही है, क्योंकि भाग पाँच जो है वो संघ है, संघ के बाद कौन आता है? राज्य आते हैं, तो भाग छः में राज्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखते हैं आगे, भारतीय संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? तो पंचायतों के बारे में कहाँ वर्णन है? भाग नौ में, ठीक है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो भी संशोधन किए जाते हैं भाग नौ में उसको शामिल किया जाता है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में है? अब देखिए, कोई भी अध्याय नहीं पढ़ता होगा, लेकिन अब सवाल यहाँ पर पूछ दिया उसने, ठीक है। तो अब मैंने आपको बताया था कि केंद्र, यहाँ पर देखिए क्या पूछा है, विधायी संबंध। विधायी संबंध का मतलब केंद्र और राज्यों के बीच संबंध। तो यहाँ पर आपको मिले, मिलेगा केंद्र और राज्यों के बीच संबंध। कहाँ पर, कि, कौन सा भाग था जो केंद्र और राज्यों के बीच संबंध के बारे में बात करता है? देखिए यहाँ पर देखिए, पहले संघ सरकार, राज्य सरकार, संघ राज्य क्षेत्र, पंचायतें, नगर पालिकाएं, ठीक है, यहाँ तक हो गया। सहकारी समितियां, उसके बाद अनुसूचित जाति और जनजातीय क्षेत्र। फिर अब आता है जब ये शासन की प्रणाली यहाँ पर ख़त्म होती है पूरी, तो अब आता है भाग 11 में संघ और राज्यों के बीच संबंध। अब संघ राज्य के बीच कई तरीके के संबंध हैं, जैसे विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय, तीन संबंध होते हैं केंद्र और राज्य के बीच। कौन-कौन से? विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय। तो यहाँ पर पूछा है कि किस भाग में और किस अध्याय में विधायी संबंध के बारे में है। तो ये भाग 11 का अध्याय वन है, जहाँ पर विधायी संबंध के बारे में बात किया गया है, जबकि अध्याय दो में प्रशासनिक है। अध्याय तीन में आप जाओगे तो वहाँ पर आपको वित्तीय संबंध मिलेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कौन सा युग्म सही सुमेलित है? संविधान का भाग दो मूल अधिकार है, गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि मूल अधिकार किसमें है? भाग तीन में है। संविधान का तीसरा भाग नागरिकता गलत हो गया क्योंकि ये भाग दो में है। संविधान का चौथा का मतलब चार का का मौलिक कर्तव्य है, ये सही है। भाग संविधान का पांचवा भाग डीपीएसपी नहीं, गलत है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
भारतीय संविधान का भाग नौ नौ क्या है? पंचायतें हैं। संविधान का भाग आठ आठ मैंने आपको बताया था कि केंद्र राज्य संबंध के बारे में है, लेकिन यहाँ पर आप क्या करेंगे? भारतीय संविधान का भाग यहाँ पर क्या लिखा हुआ? चार का ए, चार का ए मूल कर्तव्य है। यहाँ पर भारतीय संविधान का नौ का ए, देखिए नौ जो है वो पंचायतों से संबंधित है। यहाँ पर ध्यान से देखिए आप फिर से, यहाँ पर देखिए भाग नौ नौ पंचायतें और नौ का का नगर पालिका, नौ का खा सहकारी समितियाँ। तो सवाल क्या पूछा है, ध्यान से देखिए यहाँ पर नौ का ए जो कि किससे संबंधित है, सहकार। यहाँ पर फिर से आप एक बार फिर से देखना, नौ का का नगर पालिका, नौ में तो पंचायतों को शामिल कर दिया गया तिहत्तरवां संविधान संशोधन, नौ का का नगर पालिका, ठीक है। तो नौ ए नगर पालिका हो गया। भाग यहाँ पर क्या है, नौ है, तो नौ हो जाएगा आपका यहाँ पर पंचायतों से संबंधित। सॉरी मैं यहाँ आठ बोल दिया था, इसी वजह से गड़बड़ हो गया था। भाग नौ नगर पंचायत, नौ का ए नगर पालिका, भाग यहाँ पर पाँच तीन आठ। अब यहाँ देखिए संघ राज्य क्षेत्र मान सकते हैं वो भी, और यहाँ पर भाग चार का के का मूल कर्तव्य, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब पंचायत किसमें है, भाग नौ में। नगर पालिका नौ का का क्या क्वेश्चन है, कौन सही सुमेलित नहीं है। सहकारी समितियाँ नौ का नौ का खा, अधिकरण ट्रिब्यूनल भाग दस में। तो यहाँ पर क्या होगा बताइए आप, कौन सा लग रहा है कौन सा नहीं होगा यहाँ पर, ठीक। कौन सही सुमेलित नहीं है, पंचायतें भाग नौ में है, क्लियर है, ठीक है। नगर पालिका नौ का का क्लियर है, सहकारी समितियां नौ का खा क्लियर है। और यहाँ पर देखिए अधिकरण ट्रिब्यूनल के बारे में किस में बात की गई है, भाग दस। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया था अधिकरण का उल्लेख भाग दस में ना करके भाग चौदह के का में किया गया है, ठीक है, अधिकरण के बारे में। तो ये ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बहुत कम सवाल हैं, जल्दी से हल कर लेते हैं इस चीज़ को। मौलिक अधिकार के बारे में भाग तीन में व्याख्या की गई है, भाग तीन भारत का संविधान, मौलिक कर्तव्य भाग चार का का, ठीक है। संघ, संघ है आपको पाँच में मिलेगा, आपात उपबंध अठारह में मिलेगा, तो ये हो गया, ठीक। डी का थ्री मैच करवा लेना है। आगे चले भाग पंद्रह में, ठीक। तो भाग पंद्रह में आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर देखिए निर्वाचन से संबंधित बात की गई है, तो ए में चार हो जाएगा। भाग यहाँ पर ये सोलह है, तो भाग सोलह में क्या मिलेगा आपको, मैंने यहाँ पर बताया था कि कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध किया गया है भाग सोलह में। फिर क्या है दस पाँच पंद्रह दो सत्रह, भाग सत्रह में क्या है, भाग सत्रह में आपको राजभाषा मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर बताया था। और फिर आता है भाग अट्ठारह, तो भाग अट्ठारह में आपात उपबंध है, ठीक है। चलिए आगे चलते ये हो गया सारे सवाल, लगभग दस ही सवाल थे। तो ये आज हमने इसमें पढ़ा इस वीडियो में संविधान की जो 22 भाग थे उनके बारे में। आपको क्या करना है, रटना नहीं है और ना तो आज तक किसी ने इसको रट कर याद किया है, ठीक है। आप जब जैसे जैसे पूरा संविधान पढ़ते जाएंगे ये ऑटोमेटिक स्वतः ही आपको ये चीज़ें याद होती जाएंगी। आप इस वीडियो को एक दो बार देख लें, मैंने जो भी चीज़ें बोली हैं आपको बार बार रिपीट होगी तो वो आपको याद हो जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक डिसलाइक कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं। डिसलाइक करें तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep smiling.